इंटरफेरेंस के बारे में हम सभी जानते हैं कि वेव इंटरफेरेंस क्या होता है, और वेव इंटरफेरेंस अगर आपको नहीं पता है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं कि वेव इंटरफेरेंस होता क्या है। सो, आज हम यहाँ पे एक डेरिवेशन की शुरुआत कर रहे हैं, एक डायग्राम समझने की कोशिश कर रहे हैं। वो डायग्राम और प्रैक्टिकल बेसिकली एक थिन फिल्म पे है। थिन फिल्म का मतलब होता है एक पतली फिल्म पर हम व्यतिकरण की प्रक्रिया को समझेंगे कि पतली फिल्म पे प्रकाश की किरण जो लाइट रे है उसका यहाँ पे कैसे इंटरफेरेंस होता है, कैसे उसका सुपर इम्पोजिशन होता है। Because interference is the type of the superimposition. Superimposition के कुछ टाइप्स होते हैं जिनमें से one of the types is the interference. So let's start the topic. So hello everyone, welcome to MS Maths, and in this video we are going to discuss about interference by a thin film. So हम यहाँ पे बात करते हैं कि थिन फिल्म का मतलब क्या होता है, थिन फिल्म कैसे बनती है। तो थिन फिल्म की बात अगर हम करते हैं तो वो हम एक वाटर ड्रॉप या फिर एक ऑयल ड्रॉप से बना सकते हैं। इसका सिंपली प्रैक्टिकली हम बात करते हैं कि कांच का जो स्लैब होता है, ग्लास स्लैब कहते हैं, उस स्लैब पे आप एक ड्रॉप, दो ड्रॉप जो वाटर की है उसको डाल सकते हैं और उससे आप एक फिल्म का निर्माण कर सकते हैं, एक पतली जो हम कह सकते हैं झिल्ली का निर्माण कर सकते हैं। सो यहाँ से अगर आप देखें कि ये जो है वो फिल्म की ऊपरी पृष्ठ है और ये यहाँ पर देखते हैं कि फिल्म की निचली पृष्ठ है। So let us consider a film of thickness T. यहाँ से इसकी जो थिकनेस आप देख सकते हैं वो टी थिकनेस है। और मैं बात करता हूं कि ये मीडियम जो है इसके ऊपर वाला, यहाँ पे एयर है, यहाँ पे इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो म्यू है। ये मीडियम ग्लास है या फिर जो भी हम, अ, वाटर ड्रॉप या ऑयल ले रहे हैं उस ऑयल पे यानी उस ग्लास पे जो हमारा जो फिल्म है उस फिल्म की बात कर रहे हैं, तो इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं म्यू है। और वापस यहाँ पे क्या हो जाएगा, एयर हो जाएगा। सो ये बेसिकली मीडियम का चेंज हो रहा है। सो यहाँ पे रिफ्रैक्शन एंड रिफ्लेक्शन दोनों होगा। तो मैं अगर बात करता हूं कि on the film light rays incident at angle I, एक ये जो लाइट रे है इस टाइप से आती है, ए पॉइंट पे ये इसको इंटरसेक्ट करती है और यहां से नॉर्मल के साथ में ये आई एंगल बनाती है। इस टाइप से आप देख सकते हैं कि ये जो एंगल इसका नॉर्मल के साथ में बन रहा है ये आई एंगल है। और हम बात करते हैं कि इसका यहां से रिफ्रैक्शन होगा, इसका अपवर्तन होगा। यह रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रही है, तो रेयर से जब डेंसर में जाती है तो ये अभिलंब की ओर आ जाती है, नॉर्मल यानी टुवर्ड द नॉर्मल इसका डिस्प्लेसमेंट होता है। सो यहां से ये बी पॉइंट पे मिलती है, सेकंड जो सरफेस है उस पे। अब मैं बात करूं कि इसका ये जो एंगल है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, इसको हमने आर लेट किया है। और यहां से इसका हम बात करते हैं कि ये जो सरफेस है, इस सरफेस से इसका रिफ्लेक्शन भी होगा, रिफ्रैक्शन भी होता है, अपवर्तन भी होगा और परावर्तन भी होगा। तो इसका अपवर्तन हमने देखा और परावर्तन उसी कोण पे होता है। बट यहाँ पे ध्यान रखें कि इसका जो फेज होता है वो बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में हो जाता है कि यानी कि 180 डिग्री से उसका फ़ेज़ जो होता है वो चेंज हो जाता है। ये कुछ जो हमारा रिफ्लेक्शन होता है उसके कुछ नियम से है, उनमें हम पढ़ते हैं, कुछ लॉ है बहुत बेसिक लॉ है, उनमें हम पढ़ते हैं कि after reflection the phase of the incident ray is is converted in the opposite phase. अगर उसमें पाई है तो नहीं सॉरी उसमें अगर फ़ेज़ ज़ीरो है तो उसका फ़ेज़ डिफरेंस जो होता है वो पाई हो जाता है उस वेव में। सो इस ये डेरिवेशन में हमारा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि ये अभिलंब के साथ में यहाँ पे जो हमारी रिफ्रैक्टेड जो रे है वो उसके साथ में वापस आर एंगल यहाँ पे सबस्टेंड करेंगे, बिकॉज़ आप देख सकते हैं यहाँ से ये अल्टरनेट एंगल हो जाएगा, एकांतर कोण से ये इक्वल हो जाएगा। अब वापस इस सरफेस से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले मीडियम से ये एयर में आ रही है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से दूर हटेगा, यानी कि ये जो आपका नॉर्मल है इससे दूर हटने की कोशिश करेगा और ये रे इसके वापस क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। एंड यहाँ पे वापस देखते हैं कि ये इसका हो जाएगा यहाँ पे reflection. Okay, refraction and reflection दोनों इसमें किस केस में होते हैं। अब हम बात करते हैं ये सी पॉइंट पे यहाँ पे टच करती है और इसका ये एंगल भी आर होगा, बिकॉज़ उसी एंगल से रिफ्लेक्टेड होती है, उसका जो इंसिडेंट एंगल होता है आर, उसी एंगल से वो वापस रिफ्लेक्ट होती है। अब यहाँ पे ये नॉर्मल के साथ में वापस अगर बात करते हैं तो आर एंगल का सबस्टेंड करेगा। इस टाइप से इसका भी वापस क्या होता है, रिफ्रैक्शन होता है एंड रिफ्लेक्शन होता है। यहाँ पे ये डी पॉइंट पे मिलती है, इसका ये एंगल भी आर है और ये एंगल भी इसका आर हो जाएगा। इसी टाइप से ये जो आप देख सकते हैं प्रक्रिया बाहर बाहर चलेगी, ओके, आगे से आगे ये प्रक्रिया चलती जाएगी। हमको यहाँ पे दो चीज का अध्ययन करना है, दो चीज के बारे में जानना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि वो दोनों चीज है क्या। तो फर्स्ट अगर मैं बात करता हूं यहाँ से कि ये प्रक्रिया जो है आगे से आगे चलती जाएगी, ये इस टाइप से आगे से आगे बढ़ता जाएगा। एंड यहाँ पे आप एक चीज ध्यान रखें कि ये जो रे होती है, इन रे को हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे, और इनमें जो ज्योमेट्री होती है उसको हम कहते हैं रिफ्लेक्शन ज्योमेट्री। तो रिफ्लेक्शन ज्योमेट्री में भी इंटरफेरेंस होगा और यहाँ से ये जो रिफ्रैक्शन जो, जो इसमें रिफ्रैक्शन हो रहा है उसके बाद से यहाँ पे जो निकले ना ट्रांसमिटेड रे जो है उसमें भी हम इंटरफेरेंस की बात करेंगे। But in this video we are we are going to discuss about only and only uh, reflected rays for इसकी जो ज्योमेट्री होगी, रिफ्लेक्शन की जो ज्योमेट्री है उसके बारे में हम बात करेंगे। अब हम यहाँ देखते हैं कि किस टाइप से ज्योमेट ज्योमेट्री, जो रिफ्लेक्शन ज्योमेट्री, जैसे अभी आपको बताया था कि ये जो है इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रेज, और इन रिफ्लेक्टेड रेज से ये जो बन रहा है इसको हम कह रहे हैं रिफ्लेक्टेड ज्योमेट्री। तो रिफ्लेक्टेड ज्योमेट्री में किस टाइप से हम बात करते हैं कि जो हमारा इंटरफेरेंस है वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो फर्स्ट हम यहाँ पे लिख लेते हैं फॉर रिफ्लेक्टेड geometry, जो रिफ्लेक्टेड ज्योमेट्री है वहाँ पे हम देखेंगे कि ये किस टाइप से हमारा इंटरफेरेंस हो रहा है। तो इसमें क्या करना पड़ेगा, हमको सबसे पहले पाथ डिफरेंस फाइंड करना पड़ेगा कि ये हम यहाँ पे दो रे ले रहे हैं, एक ये ले, एक ये रे ले रहे हैं और वापस ये जो अंदर जा रही है इनका वापस हमको क्या करना पड़ेगा, पाथ डिफरेंस लेना पड़ेगा। सो पाथ डिफरेंस की मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो पाथ डिफरेंस हम यहाँ से लिखते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ the path difference of between successive, जो यहाँ पे बात करते हैं कि जो क्रमागत रिफ्लेक्टेड रेज है, सक्सेसिव जो है यहाँ से ये रे और ये रे, ये रे कितनी आगे जाती है तब ये रे यहाँ पहुँचती है। तो उसकी हम बात करते हैं कि क्रमागत दो रिफ्लेक्टिव रेज के बारे में हम लिखते हैं। तो मैं लिखता हूँ path difference of, path difference between, okay, so यहाँ पे लिख लेते हैं path difference between successive reflected rays. जो सक्सेसिव रिफ्लेक्टेड रेज है इन दोनों के बीच में पाथ डिफरेंस कितना है। तो पाथ डिफरेंस जब भी हम फाइंड करते हैं तो हम यहाँ से जो परपेंडिकुलर ड्रॉप करके पाथ डिफरेंस की बात करते हैं। तो परपेंडिकुलर की हम यहाँ से बात करते हैं कि यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर इस पर ड्रॉप करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो एंगल इस पे बन रहा है ये एंगल यहाँ पे 90 डिग्री सबस्टेंट होगा। अब ये एंगल 90 डिग्री है और ये एंगल आई है और ये पूरा 90 है, तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस आई, ये 90, ये 90, वापस ये कितना एंगल हो जाएगा आई के इक्वल हो जाएगा। ओके, तो इस टाइप से हमने इसको हम कह देते हैं, अ, पॉइंट ई के बारे में। तो हमको एक ट्रायंगल लेना है ए ई सी, उसमें हम ये सारा कैलकुलेट कर रहे हैं। तो पाथ डिफरेंस होता है डेल्टा, डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं हम इसको। तो path difference delta is equal to हम लिख रहे हैं इसमें देखो A B plus B C. हम अगर इस रे के बारे में अगर बात करें तो ये रे कैसे बन रही है, पहले ए से बी तक जा रहा है, फिर बी से सी तक जा रहा है, ठीक है, ए से बी और फिर बी से सी, और उसमें से हम लेस करेंगे ए टू ई। ये जो रे है वो जब यहाँ पहुँचती है उस टाइम पे, यानी कि जो ये रिफ्लेक्टेड रे जो, सॉरी रिफ्रैक्टेड रे जो है ना, अपवर्तित किरण, ये जब सी पॉइंट पे पहुँचती है तो उस टाइम पे ये ई पॉइंट पे पहुँच जाती है। इसी को तो हम पाथ डिफरेंस कहते हैं। बट यहाँ पे हम इसको म्यू से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि ये किसमें है, मीडियम में। कौन से मीडियम में? म्यू मीडियम में। बट हम यहाँ पे म्यू से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि ये तो एयर में ही तो हो रहा है। एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, वन ही होता है, और इसका हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू लेट किया, इसलिए यहाँ पे हम म्यू लिखेंगे। सो यहाँ पे ए ई प्लस यहाँ पे हो जाएगा लैम्डा बाई टू। अब ये लैम्डा बाई टू कहाँ से आया, इसकी हम थोड़ी बात करते हैं। जैसा कि मैंने आपको जब हम डायग्राम समझ रहे थे उसमें मैंने बताया था कि रिफ्लेक्टेड रे जो होती है वो जब रिफ्लेक्ट होती है एक पॉइंट से तो एंगल जो होता है वो इक्वल सबस्टेंड करती है आई आई, बट यहाँ पे उसका जो फेज होता है वो फेज यहाँ पे हम कहते हैं कि वो एकदम अपोजिट हो जाता है। तो मैं यहाँ से लिखता हूँ फ़ेज़ फॉर तो फ़ेज़ की हम बात करते हैं तो लैम्डा अगर वो दूरी तय करते हैं, यानी कि यहाँ से यहाँ तक आने में तो कितना हो जाएगा? टू पाई। एक उसका जो हम कहते हैं राउंड पूरा होता है तो उसमें टू पाई होता है। बट अगर मैं बात करूँ लैम्डा बाई टू के बारे में तो वो पाई होगा। ये यहाँ से ये जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है, यानी कि पाई उसमें फ़ेज़ आ रहा, पाई फ़ेज़ आ रहा अपोजिट डायरेक्शन में इट मींस वहाँ पे लैम्डा बाई टू उसमें क्या हो जाएगा, फ़ेज़ हो जाएगा उसका। यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन उसका जो फ़ेज़ चेंज हो रहा है पाई, तो यहाँ पे उसका जो पथांतर है, उसका जो पथ है वो हाफ़ हो जाएगा लैम्डा बाई टू। इसमें हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। लैम्डा क्या उसकी वेवलेंथ है। सो, इस टाइप से हमने ये इक्वेशन नंबर वन यहाँ से लिखा है। तो ये किसका कंसेप्ट है, बेसिकली लैम्डा बाई टू का कंसेप्ट है कि ये जो लैम्डा बाई टू है ये कहाँ से आया है। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि हमको A B, B C and A E इनकी वैल्यूज फाइंड करनी पड़ेगी। तो जब इनकी वैल्यू हमको फाइंड करनी है तो यहाँ से ये जो डायग्राम है इस डायग्राम को हम कॉपी कर लेते हैं। तो इस डायग्राम को हम यहाँ से कॉपी करके वहाँ पे लिख लेते हैं और इस डायग्राम का हम बार बार यूज करेंगे। तो हम यहाँ से देखते हैं कि हमारा जो डायग्राम है वो कुछ इस टाइप से है और इस डायग्राम से हम इन सब की वैल्यूज फाइंड करेंगे। तो फर्स्ट मैं बात करता हूँ ट्रायंगल ए बी। अच्छा, एक चीज यहाँ से हम लेते हैं कि यहाँ से मैं इसको आगे बढ़ा देता हूँ और ये जी पॉइंट हम लेट कर लेते हैं। तो मैं लिख रहा हूँ from triangle A B G and triangle ये हो जाएगा बी जी सी। ये वाले जो आप ट्रायंगल्स देख रहे हैं, इन ट्रायंगल्स की हम बात कर रहे हैं, इन दोनों ट्रायंगल में। तो इन दोनों ट्रायंगल में अगर मैं देखूँ कि बी जी जो है वो टी के इक्वल हो जाएगा, ये वाले जो डिस्टेंस है बी जी, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ इन ट्रायंगल ये हो जाएगा for in this triangle B G is equal to T. B G यहाँ पे टी के इक्वल हो जाएगा और हमको किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, ए बी की वैल्यू फाइंड करनी है। अब अगर मैं ए बी की वैल्यू की बात करता हूँ यहाँ से, तो B G upon A B अगर मैं करता हूँ तो ये देख सकते हैं आप बी जी है, ये ए बी है, ये यहाँ पे 90 डिग्री एंगल है, ये हाइपोटेनियस हो जाएगा, ये इसका बेस हो जाएगा और ये इसका परपेंडिकुलर हो जाएगा बिकॉज़ are यहाँ पे है। तो अब आप देखें यहाँ से कि बी जी अपॉन हम क्या ले रहे हैं, ए बी ले रहे हैं, इट मीन्स बेस अपॉन यहाँ पे क्या लिया हमने, ये जो है हाइट लिया है। सो, ये क्या हो जाएगा, कॉस आर के इक्वल हो जाएगा। तो इसको हमने किसके इक्वल कर दिया, कॉस आर के इक्वल कर दिया। अब अगर मैं बात करता हूँ कि ए बी किसके इक्वल होगा, तो A B is equal to B G upon cos R, it means T upon ये हो जाएगा कॉस आर, ये आ गई हमारे पास में ए बी की वैल्यू। अब हम बात करते हैं यहाँ पे जो हमारा सेकंड इसी प्रॉपर्टी में, इसी ट्रायंगल में सेकंड हम जो रेशियो ले रहे हैं इन दोनों, ये हो जाएगा इस ट्रायंगल से, और सेकंड ट्रायंगल की अगर हम बात करते हैं तो वो सेकंड ट्रायंगल हो जाएगा हमारे पास में।
इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ये इस ट्रायंगल से हो गया। अब हम बात करते हैं ट्रायंगल बी जी सी में। अब ट्रायंगल बी जी सी में हम जो रेशियो ले रहे हैं वापस किसका ले रहे हैं, बी जी अपॉन हमको फाइंड करना है बी सी। सो उसके लिए रेशियो क्या हो जाएगा, यहाँ से इज इक्वल टू में आएगा कॉस आर और बी जी जो है वो टी के इक्वल है, तो ये हो जाएगा B C is equal to T upon cos R हो जाएगा। ये बिल्कुल कह सकते हैं इक्वल है, ये इसके एकदम बीच में आएगा। सो हमने यहाँ से equation number two and three में जो A B and B C है उनकी वैल्यू फाइंड की है, बट हमको आप देख लें यहाँ पे ए ई की वैल्यू भी फाइंड करनी है। तो ए ई की वैल्यू हम कैसे फाइंड करेंगे उसको थोड़ा आप अच्छे से देखना। तो हम यहाँ से ए ई की जो वैल्यूज है इनको फाइंड कर लेते हैं। तो ए ई की वैल्यू हम फाइंड करने के लिए ट्रायंगल कौन सा यूज कर रहे हैं उसका आप थोड़ा सा ध्यान से देखना। तो हम यहाँ पे ट्रायंगल यूज कर रहे हैं, आप देखें ए ई सी, ये जो आप ट्रायंगल देख रहे हैं ये इस टाइप से यहाँ पे देखें आप इस राउंड में ये ट्रायंगल का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो हम बात करेंगे ट्रायंगल ए ई सी और ट्रायंगल ए ई सी जो है वो इस टाइप से है। ओके, यहाँ पे ये ऐसे है और यहाँ से ये 90 डिग्री है, तो ये एंगल इसका 90 है, ये 90 माइनस आई है और ये आई है। यहाँ पे ई पॉइंट है, यहाँ सी पॉइंट है एंड यहाँ पे ए पॉइंट है और यहाँ पे बीच में जी पॉइंट है। अब अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ साइन आई में अगर यहाँ से लिखता हूँ इसका रेशियो, तो वो क्या हो जाएगा ए ई अपॉन ए सी के इक्वल, बिकॉज हमको ये ए ई फाइंड करना है ना और ए सी अपने को पता है। आ, ये जो ये जो डिस्टेंस है ये हम यहाँ से फाइंड कर सकते हैं ना, ये डिस्टेंस अभी हमने लिखी थी ए जी प्लस जी सी, इसको हम लिख सकते हैं। तो हम इसको इस टाइप से लिख लेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास में A E is equal to A C sine I हो जाएगा। और इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ए सी को मैं ब्रेक करता हूं ए जी प्लस जी सी में, इट मीन्स इसको हम लिख सकते हैं A G plus G C sine I. तो हमने यहाँ पे ए ई को इस फॉर्म में लिख लिया। अब हमको ए जी एंड जी सी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ए जी एंड जी सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए ये वाले जो आप ट्रायंगल्स देख रहे हैं, इन ट्रायंगल्स में आपको क्या करना है, ए, ए जी एंड जी सी की वैल्यू मिल जाएगी। तो ए जी की वैल्यू के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से अप्लाई करते हैं इन ट्रायंगल ए बी जी और ए बी जी ट्रायंगल की अगर मैं यहाँ से बात करता हूं तो ए बी जी ट्रायंगल में जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ए बी जी, अगर मैं यहाँ से टेन आर लेता हूं तो टेन आर किसके इक्वल होता है, ए जी अपॉन क्या हो जाएगा यहाँ पे B G, B G upon A G, यहाँ पे क्या हो जाएगा बेस अपॉन ये क्या हो गया Perpendicular. So base upon perpendicular में हम यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा tan R is equal to base क्या हो जाएगा उसका बी जी, ओके, तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो जाएगा, ये बेस हो गया, आ, ये हो गया उसका परपेंडिकुलर ए जी और बेस हो जाएगा इसका बी जी। तो यहाँ से बी जी की वैल्यू हमको पता है और ए जी की वैल्यू हमको फाइंड करनी है, तो ये क्या हो जाएगा टेन आर इंटू हमने क्या लिख लिया साथ में टी। अब इसके लिए वैल्यू फाइंड करते हैं तो हम कौन सा ट्रायंगल लेंगे, बी जी सी, जो हमारा सेकंड ट्रायंगल है यहाँ से इस ट्रायंगल की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें वापस हम क्या अप्लाई करेंगे? टेन ये क्या हो जाएगा? ये यहाँ पे 90 डिग्री है और ये हो जाएगा इसका base perpendicular and hypotenuse okay ये आ जाएगा हाइपोटेनियस तो यहाँ से वापस वही परपेंडिकुलर अपॉन बेस का जो रेशियो है, उसको हम लेते हैं तो हमारे पास में आ रहा है tan r is equal to G C upon हो जाएगा B G it means that is tan r is equal sorry G C ये हो जाएगा G C is equal to tan r into ये हो जाएगा टी सो, हमने यहाँ से ये जो वैल्यूज़ है इनको फाइंड की है और इन वैल्यूज़ को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो ये वैल्यू हमने फाइंड की और इन वैल्यू को अब क्या कुछ नहीं करना आपको उसमें पुट करना है और आपका जो है वो आंसर यहाँ से आ जाएगा। सो, हम यहाँ से एक बार इनको वापस देख लेते हैं कि ये वैल्यूज़ कहाँ से आई है। ये दोनों इस ट्रायंगल से आई है और आप ट्रायंगल यहाँ पे देख सकते हैं और हम यहाँ पे इसको साथ में टी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो ये जो वैल्यूज़ है आपको इक्वेशन नंबर फोर में पुट करनी है तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ put in equation number four. तो इक्वेशन नंबर फोर में हम यहाँ से इसको पुट कर लेते हैं। तो इक्वेशन नंबर फोर में पुट करने के बाद में आप अगर देखते हैं इसको तो हम आपके पास में ए ई की जो वैल्यू है वो मिल जाती है। तो ए ई की वैल्यू क्या हो जाएगी? टी आर ये जो है वो T tan R T tan R है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? Two of T tan R into क्या हो जाएगा? ये साइन आई हो जाएगा। ओके अब ये जो वैल्यू है आपको कहाँ पुट करनी है, इसको मैं कह जाता हूँ इक्वेशन नंबर फाइव। अब आप यहाँ से देखें कि equation number two, three and five से, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ the values of A B, the values of A B, B C, sorry A B, B C and A E, A B, B C and A E, the values of A B, B C and A E from equation number two, equation number three and equation number five. तो इन सबको क्या करना है, आपको पुट करना है इक्वेशन नंबर वन में। तो इक्वेशन नंबर वन क्या है, मैं उसको यहाँ पे एक बार लिख लेता हूँ। ये है हमारी इक्वेशन नंबर वन। इस इक्वेशन नंबर वन को हम वहाँ पे पुट कर लेते हैं। तो इक्वेशन नंबर वन को हम यहाँ पे पुट करते हैं और इसमें ये जो वैल्यूज है इसको हमें पुट करना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि म्यू यहाँ पे ए बी की वैल्यू क्या आ रही है, टी अपॉन कॉस आर आ रही है, प्लस बी सी की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, टी अपॉन कॉस आर हमने फाइंड की है। ए ई की वैल्यू जो है वो T two tan T tan R sine I plus ये हो रहा है लैम्डा बाई टू के इक्वल। आप देख सकते हैं ये वैल्यू पड़ी। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको कुछ हमारा रेफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है उसमें हम बनाने की, इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। कैसे करेंगे, आप यहाँ से देख सकते हैं ये किसके इक्वल हो जाएगा, two T upon cos R के इक्वल हो जाएगा, माइनस यहाँ से ये हो जाएगा टू टी, और मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे इसको लिख रहा हूँ साइन आर अपॉन ये हो जाएगा sine, sorry sine R upon cos R.
एंड ये हो जाएगा साइन आई। अब अगर मैं यहाँ पे ऊपर sine i upon sine r से multiply, sorry sine r upon r से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसमें ये हो जाएगा लैम्डा बाई टू प्लस में, इसको हम क्या लिख सकते हैं देखना, ये हो जाएगा mu two T cos r और इधर हो जाएगा माइनस टू टी। अब आप देखें कि ये साइन आर और ये साइन क्या आर क्या हो जाएंगे, साइन स्क्वायर आर, ये हो गया यहाँ पे साइन स्क्वायर आर. यहाँ पे अगर आप देखते हैं कि sine i upon sine r जो होता है वो हम बात करते हैं कि म्यू के इक्वल होता है, स्नेल्स लॉ जो होता है। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आ जाएगा अपॉन में कॉस आर हो जाएगा, ये स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हो जाएगा, म्यू हो जाएगा, प्लस आ जाएगा साथ में लैम्डा बाई टू। तो यहाँ पे हम स्नेल्स लॉ कहाँ यूज कर रहे हैं आप देख सकते हैं, इसमें इन दोनों का जो रेशियो होता है वो स्नेल लॉ के अनुसार, स्नेल का जो नियम होता है उससे ये रेफ्रैक्टिव इंडेक्स के इक्वल होता है, ये जो रेशियो होता है। तो अब क्या करते हैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सिंप्लीफाई कैसे करते हैं, two mu T upon cos r को हम कॉमन ले लेते हैं दोनों टर्म में से, और हमारे पास में यहाँ पे बचता है माइनस वन, वन माइनस ये हो जाएगा साइन स्क्वायर आर, और इसको हम क्या लिख लेंगे, कॉस स्क्वायर आर लिख लेंगे, कॉस से कॉस कट हो जाएगा, दैट मीन्स हमारे पास में आ जाएगा ओके, प्लस यहाँ पे लेमडा बाई टू भी रहेगा, अ, ये लेमडा बाई टू जब इससे होगा तो ये माइनस हो जाएगा यहाँ पे। सो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे इस लेमडा बाई टू को माइनस लिख लेते हैं, तो हमने इसको माइनस यहाँ पे लिख लिया और इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कॉस are, cos square r हो जाएगा, जिससे एक आर कट होने के बाद में यहाँ पे आ जाएगा आपके पास में कॉस आर माइनस ये हो जाएगा लेमडा बाई टू। ये है इसका पथांतर, जो उसका पाथ डिफरेंस हमने यहाँ से फाइंड किया है। अब पाथ डिफरेंस फाइंड करने के बाद में हम यहाँ पे देखते हैं the condition for constructive interference. Interference के दो टाइप्स होते हैं, हमने, आ, हमको पता है या फिर हम, आपने हमारा जो वीडियो देखा होगा तो उसमें हमने पढ़ा भी था कि कंस्ट्रक्टिव एंड एक होता है, यहाँ पे देखते हैं कि जो डिस्ट्रक्टिव। अब कंस्ट्रक्टिव की कंडीशन की बात करते हैं तो हम इसका फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे लिखते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं द कंडीशन, इसमें अगर कंडीशन की बात करते हैं तो the condition for constructive interference, constructive interference को हम कहते हैं संपोषी व्यतिकरण। जो संपोषी व्यतिकरण होता है उस संपोषी व्यतिकरण की क्या हमारे पास में कंडीशन होगी, तो नॉर्मली इसकी कंडीशन जो होती है वो पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होता है, जहां पे एन जो होता है वो जीरो वन टू कुछ भी हो सकता है। ओके, तो अब हमारा जो पाथ डिफरेंस है वो two mu T cos r minus lambda by two is equal to n lambda हो जाएगा। और यहां से हम इसकी अगर वैल्यू की बात करते हैं तो ये वैल्यू इसकी हम फाइंड करते हैं तो ये इक्वल हो जाता है म्यू कॉस आर, और यहां से इस लैम्डा को उधर भेजते हैं तो हमारे पास में कंडीशन आती है n lambda plus lambda by two. That means n, अ, जो है यहाँ से अगर लैम्डा को ऊपर हम कॉमन ले लेते हैं तो ये हो जाता है n plus one by two. तो ये कंडीशन आती है हमारे पास में। या फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं, अगर आप इसको इस टाइप से लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं two n plus one lambda by ये हो जाएगा यहाँ से two n plus one lambda by two यहाँ से जो है इसका एलसीएम लेके हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो थिन फ़िल्म में इसकी जो इंटरफेरेंस की कंडीशन है, जो हमारे पास में कंस्ट्रक्टिव है, उसके लिए ये हो जाएगी। अब हम अगर यहाँ से देखें कि जो जो डेस्ट्रक्टिव है, जो डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है, यानी कि जिसको हम कहते हैं विनाशी व्यतिकरण तो विनाशी व्यतिकरण की अगर हम कंडीशन की बात करते हैं तो विनाशी व्यतिकरण के लिए कंडीशन क्या होती है, वो हम यहाँ पे लिखते हैं lambda is equal to two n minus one lambda by two ये है माइनस वन। तो यहाँ से क्या आ रहा है हमारे पास में two mu T cos r minus क्या हो रहा है lambda by two is equal to हो जाएगा टू लैम्डा और यहाँ से ये हो जाएगा माइनस लैम्डा बाई टू को हमने इसमें मल्टीप्लाई करा दिया और यहाँ पे भी लैम्डा सॉरी ये एन है यहाँ पे, ओके ये एन हो जाएगा, ये है यहाँ पे एन और हम इसको सही कर लेते हैं थोड़ा, ये इसको हमने मल्टीप्लाई कराया तो two n lambda upon two हो गया, यहाँ से कट हो जाएगा, ये टर्म इस टर्म से कट होने के बाद में हमारे पास में आ जाएगा यहाँ पे two mu T cos r is equal to n lambda के इक्वल हो जाएगा। सो, ये भी ये हो गई कि यहाँ पे कंडीशन देख सकते हैं वो डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की है। अब यहाँ पे देखो आप उल्टा हो रहा है, यहाँ पे इसकी कंडीशन अप्लाई हो रही है और यहाँ पे जो है वो इसकी कंडीशन अप्लाई हो रही है। तो पतली थिन में जो ज्योमेट्री में जो इंटरफेरेंस होता है उसके बारे में हमने इस वीडियो में पढ़ा था। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे जो आप देख सकते हैं जो जिसको हम कहते हैं ट्रांसमिटेड रे। इस ट्रांसमिटेड रे में जो इंटरफेरेंस होगा वो हम यहाँ पे देखेंगे। ये बेसिकली इन रेज के बीच का इंटरफेरेंस हमने देखा था। नेक्स्ट वीडियो में हम इन रेज के बीच का इंटरफेरेंस देखेंगे। सो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो काफी लंबा है बट इसको आप स्किप मत कीजिए और पूरा वीडियो देखें जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। So thanks for watching this video. Keep watching MS Maths and subscribe the channel MS Maths.